हेई गाईज वोट इस अब क्या हाल चले है अब लोग के और दोस्तों आज यहां पर एक और नई स्मार्ट वोच है उसका रिव्यू करने वाले और यह है नौइस कलर फिट कैलिबर और यह जो स्मार्ट वोच है हम पर नौइस ने लॉंच करिए कर दो हुआ रुपय के असपास एक यह सारी रोट इन से प्राइस प्रेफर करते हैं तो इसलिए पौपुलर है तो आज हम इस वह कि आन्बॉक्सिंग करेंगे और मैं बता हुआ कि यह जो वॉच है नौय स्कलर फिट कैलिबर यह आपको लेनी चाहिए दो हज़ार वाश्ग ह उसे यहाँ पर use कर रहा हूँ, जैसा आप देख सकते हो, मैं इसे पहना हुआ है, तो कैसी है watch, उसके बारे में बात करूँगा, लेकिन वीडियो चालू करने से पहले, अगर आपको वीडियो पसंदा है, वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह का content देखना चाहते हो, तो इस दिया, तो अच्छी बात है, पीछे की तरफ इसके कुछ फीचर है, तो सबसे पहले हाँ पर 1.69 नीचिस का है, हाँ पर TFT तच्सक्रीन आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगा, बोडी टेंपरिचर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, इससे पहले बहुत मरकरी में भी म स्ट्रेस मोनिटर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, और बॉक्स पर इसका प्राइस दिखा है, वो लिखा है, 3.999 रुपे, लेकिन यह आपको फिलिपकार्ट और नॉइस की वेबसाइट से आपको मिलेगी, 1.999 रुपे में, तो जल्दी से यह जो बॉक्स इसे उपन क कैलिबर, कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर पैकेजिंग में देखने को मिलेगी, तो मैं इसको इसके जो बॉक्स से बाहर निकाल लेता हूँ, और देख सकते हो, जो वाच है, कुछ इस तरह से है, इसको हम आगे देखेंगे, उसके लावा जो बॉक्स के पांटेंट उसे और देख सकते हो, जो इसकी जो स्क्रीन है, कुछ इस तरह से है, और 1.69 इचे की screen है, तो इसको आउन करेंगे, देखेंगे, और उसके लावा जैसा पने सकते हो, जो लाइम ग्रीन तो जो build quality यहाँ पर आपको मिलेगी वो वैसे plastic मिलेगी लेकिन build quality overall काफी सही है मुझे हाँ पर कोई प्रब्लम नहीं है जो इसका price point है budget price में आती है metal होती तो obviously थोड़ा और better रहता लेकिन फिर भी इहाँ पर इसकी जो overall look है वो मैंको लगता है काफी सही इस price point के हिसाब से उसके लावा इसके overview की बात करूँ तो जैसे मनें already बता है आपको यहाँ पर 1.69 इसका यहाँ पर TFT touchscreen display देखने को मिलता है उसके लावा साइड में आपको यहाँ एक crown सा दिया हुआ है यह वैसे बटन है और इस पर noise की तो जैसे यहाँ पर lime green color है तो straps के जो color है उसी तरह से आपको यहाँ पर देखने को मिलता है और strap यहाँ पर siligan strap है और काफी soft है यहाँ पर noise की branding देखने को मिलती है और जो buckle है वो यहाँ पर उसी color में आपको देखने को मिलेगा और यह जो straps है यह replaceable straps है तो आप इसको easy तरह तो आपको इन दोनों इसे कौन सा कलर जादा अच्छा लग रहा है लाइम ग्रीन या फिर ब्लाइम ग्रीन क्लर में यह जो वाच्छ आपको कुछ इस तरह से आपर देखने को मिलती है लेकिन इसके लावा जैसे इन पताया था यहां पर मैं जो ब्लाक वली को अरड़ी या फिर और दूसरे जो कलर्स है रैड ब्लू और आइधिंक वाइट में भी अविलेबल है तो कौन से कलर्स आपको इसमें से ज्यादा पसंद आ रहे हैं वो मुझे कॉमें करके बताओ तो अब एक बार इसको अन कर लेते हैं अपने फोन के साथ में पेर कर लेता हूं और यहां पर चेक कर लेते हैं तो वाच को अन करने के लिए आपको यह जो पावर बटन इसे प्रेस करके रखना है और यहां पर यह जो वाच है यह जाए जैसा आप देख सकते हो यहां पर कलर फिट कलिबर शो गई है तो इस पर टैप कर दीजे और उसके बाद अपने फोन मे यहां पर पेर हो जाएगी तो एप की जो फंचलिटी एं उसको आगे चेक करेंगे लेकिन यहां पर सबसे पहले देखते हैं इस शोटके फीचरण सबसे पहले जैसा आप कुछ इस तरह से दिखता है इसको अगर आपको change करना होगा तो अपनी screen है इसको hold करके रखना है और यहाँ पर कुछ default जो आपको watch faces दिखने को मिल जाएंगे और किसी को भी select करना होगा तो आपको इस पर tap करना है और यहाँ पर जैसा आप दिखते हो यह animated watch faces भी support करता है तो यह काफी सही है इस price point में लेकिन इसके लावा और watch faces अगर आपको install करने तो आपको इसकी app में जाना होगा तो वहां से आप install कर पाओगे उसके बाद home screen पे अगर आप उपर से नीचे की तरह swipe करोगे तो इहाँ पर notification पहले तो सारे notification आप यहाँ चेक कर सकते हो नीचे से और थोड़ी से आप सेव कर पाओगे उसके लावा यहाँ पर find my phone का option है तो आपका phone इदर उदर पढ़ा है तो यहाँ पर यह रिंग करना शुरू हो जाएगा तो मैं वापीस से आता हूं उसके लावा यहाँ पर brightness का option है और brightness यहाँ पर मैं बोलो है कि five level brightness है और brightness मैं बोलो यहाँ पर यह काम आजाती है उसके बाद last option है यहाँ पर setting का लेकिन setting को हम थोड़ी देर में देखेंगे उसके बाद यहाँ पर अगर आप left से right की तरफ करते हो या फिर right से left की तरफ करते हो तो दोनों तरफ से आपको यहाँ पर जो shortcut cards आपको देखने को मिलेंगे तो यहा यहाँ पर continuous heart rate monitoring है उसे यहाँ पर यह support करता है उसको हम आगे test करेंगे stress monitoring है यहाँ पर breathe control का भी option है तो yoga वगयरा करते हो breathe आप control करना चाहते हो तो यहाँ से आप जो time वगयरा set कर सकते हो और start कर सकते हो तो आपको यह inhale exhale करने को बोलता है उसके लाबा और यहाँ पर swipe करोगे तो सबसे पहले यहाँ पर है noise health का feature और इसमें आप जाओगे तो आपको और भी यहाँ पर जो option देखने को मिल जाएंगे तो सबसे पहले activity है हम और देख चुके है sleep monitoring आप यहाँ से कर सकते हो SPO2 heart rate sensor यहाँ पर आपको temperature sensor भी दिया हुआ है तो हम इसको आगे देखेंगे और तो इसमें आपको 60 plus sports mode आपको देखने को मिल जाएंगे तो सबसे पहले हैं पर कुछ category है running sports, cycling, indoor sports, outdoor sports, snow sports, ball games, dance sports, combat, other sports तो यह सारी कुछ category है लेकिन अगर आप किसी भी category को choose करते हो तो उसके अंदर भी आपको यहाँ पर बहुत सारे options जाएंगे जैसे cricket, basketball, badminton, balling, squash, football और और भी बहुत सारे हैं तो यहाँ पर आपको total मिलाके 60 sports mode यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और किसी को भी आपको चालू करना है तो आपको इस पर tap करना है और obviously इसके लिए मुझे इसको पहनना होगा लेकिन यहाँ पर जैसे देख सकते हो यहाँ पर चालू होगे तो मैं यहाँ पर आपको जो अपनी activity है उसे ट्रैक कर पाऊगे तो heart rate, calorie कितनी आपने burn करी है और उसके लावा और swipe करोगे तो यहाँ पर आपको जो music control के option दिया है तो activity करते time आप music वह रहा है यहाँ से control कर सकते हो उसके बाद जो next option है वहाँ पर weather का तो यहाँ पर आपका current area का weather आपको दिखा देगा और उसके लबाद next five days का forecast है जैसा आप देख सकते हो वह आप यहाँ पर देख पाऊगे उसके लबाद music control के option already हम यहाँ पर चेक कर चुके है उसके बाद breathe option है reminder का option है आपको यहाँ पर दिया हुआ है flashlight का option है watch faces आप यहाँ से भी change कर सकते है और उसके यहाँ पर ब्राइटनेस का option है vibration आप यहाँ से control कर पाऊगे vibration के intensity है उसे आप increase-degrees कर सकते हो उसके बाद wrist awake का option है तो जो watch है जैसे यहाँ पर करता हो तो इसकी screen है वह यहाँ पर आप हो जाती है तो यहाँ पर यह अच्छे से काम कर रहा है और उसके बाद अपनी screen का जो on on off screen on off time यहाँ से आप increase-degrees कर सकते हो मैंने 30 seconds पर रखा है उसके लावा next option है वो है device information तो यहाँ से आप देख सकते हो dnd का option है qr code है और reboot power off reset तो यह सारे इसके option है और एक चीज़ मैं बोलुगा है कि यहाँ पर touch response इस watch का मुझे काफी सही लगा है और यहाँ पर जैसे आप इस watch के feature है यहाँ पर काफी अच्छे गास है जिस price point पे है 2000 रुपे से नीचे उसके साब से आपको काफी feature rich watch आपको यहाँ पर दी वी है और बहुत सारे features है जो आपको इस price point में दूसरी watches में भी देखने को नहीं मिलते हैं तो यहाँ पर आपको वो मिल रहे है और उसके ल लेते हैं इसका जो heart rate sensor SP Auto इसको भी हाँ पर चेक कर लेते हैं और पहनने के बाद यह जो watch है जैसा आप देख सकते हो यह आपको कुछ इस तरह से आपर देखने को मिलती है और lime green color है कुछ इस तरह से दिखेगा obviously यह जो color है mostly मुझे लगता है females को ज्यादा पसंद आएगा ल overall मैं बुलूँगा की जो comfort level है काफी बढ़ी है और अगर आप इसको रात में पहन कर सोते हो sleep tracking गएरा के लिए तो उसके साब से आपर आपको कोई problem नहीं होगी तो look wise मैं बुलूँगा की यहां पर जो watch है flat edges काफी सही लग रहे और अलग-अलग colors में तो आपको obviously और और अब एक बार इसका heart rate sensor SP auto इसको भी हाँ पर check कर लेते हैं तो सबसे बहले मैं हाँ पर heart rate पर जाता हूँ tap to measure तो इसको measure कर लेते हैं और यहां पर continuous heart rate monitoring है उसे support करता है यहां पर इसे मेरा heart rate है उसे यहां पर measure कर लिया और इसने बता दिया है 87 beats per minute तो इसको हम थोड़ी द यहां पर measure कर लिया है 29 and I am relaxed तो यह भी सही है उसके लिए इसका जो SP auto इसको भी हाँ पर check कर लेते हैं और मैं आपर tap कर देता हूँ तो अब यह मेरे blood में जो oxygen का level है उसे measure कर रहा है लेकिन हर बार की तरह बोलता हूँ कि यह जो watches रहती यह medical equipment नहीं आप सिरह इनको idea लेने के आसपास तो almost similar सी आपको यहां पर readings देखने को मिलती है लेकिन अब एक बार इसको टेबल पर रखके भी चेक कर लेता हूँ देखता हूँ यह table के जो heart rate है या फिर SP auto है उसे यहां पर यह चेक करता है या फिर नहीं तो यहां पर एक error आ गया है तो देख सकते हो इसके लिए आपको इसको पहन नहीं होगा उसके लिए इसका जो SPO2 है उसको भी हाँ पर चेक कर लेते है टेबल पर रखके देखते हैं पर जो टेबल का oxygen level है उसे यहां पर चेक करता है या फिर नहीं तो यहां पर एकदम से message आ गया है कि आप इसको पहनो measure करने के लिए लेकिन उसके और body दोनों अलग-अलग आपको यहां पर जो reading आईगी तो यहां पर जो मेरा body का temperature है वो है 35 degree Celsius और body surface temperature है वो यहां पर different है तो 28.1 दिखा रहा है तो यह यहां पर अच्छी चीज़ है और यहां पर जो Celsius और Fahrenheit है आप इसको आपके थ्रू भी चेंज कर सकते हो तो मुझे यहा यहां पर इसे error शो कर दिया कि आपको इसके लिए इसको पहनना होगा तो मैं बूलोगा कि जो temperature sensors है या फिर दूसरे वी जो sensors आपको यहां पर मिल रहे हैं वो काफी हद तक काम कर रहे है उसके बात करने हो तो caller ने पर कुछ इस तरह से notification आईगी तो call काट सकते हो caller का नाम आ आपको इहां पर भी दिया हुआ है तो आप यहां पर जो भी कुछ रिप्लाइब करना चाहते हो तो यहां से आप कर सकते हो तो यह भी काफी सही है तो यह तो बात हुई जो watch के फीचर के बारे में लेकिन आप आते हैं इसकी app की तरफ क्योंकि यह भी important है बहुत सारे feature है आ और यह जो आप है जैसे मुझे बताया है आपको यहाँ पर noise fit करके एक app install करनी है और इस app को मैं already extensively दूसरी noise की जो वीडियो में cover कर चुका हूँ अगर आपने डिटेल में इस app के बारे में जाना होगा तो आप वो वीडियो चेक आउट कर सकते हो लेकिन quickly मैं आपको बतायता ह तो यहां से आप वो जो चेंज बगारा कर सकते हो तो यहां पर जो library आप देख पाऊगे और किसी भी अगर आप tap करते हो तो यहां अंदर भी आपको और भी watch faces के option देखने को मिल जाएंगे तो यह सही है उसके लावा अगर आपको अपना कोई watch face लगाना है तो यहां से noise color fit ultra 2 वाली जो वीडियो भी देख सकते हो और आप मैं बोलुगा कि काफी feature rich है पर बहुत सारे features आप यहां से access कर सकते हो तो overall दोस्तों यह तो है noise color fit caliber और जैसा आपको बता है कि 2000 पी के नीचे इस watch में जो आपको features मिल रहे हैं वो definitely बोलुगा कि काफी सही हैं बहुत सारी watches watches में जो इस price point में आती है बहुत सारे features कुछ ना कुछ तो missing रहते हैं लेकिन यह जो watch है काफी feature rich watch है sports mode आपको यहां पर देखने को बिलते हैं जो sensors है heart rate sensor SPO2 stress monitoring even यहां पर आपको temperature sensor भी दिया हुआ है और अच्छी बात है कि temperature sensor यहां पर surface का temperature और यहां पर body temperature दोनों को यहां आपको sensors मिल रहे हैं वो काफी सही है और इसके screen का touch response है काफी सही है काफी सही है काफी यहां पर आपको smooth UI देखने को मिलता है और overall मैं बोलों कि इसके design look वगर है जो इसका price है उसके सबसे definitely मैं बोलों कि काफी अच्छी smart watch है और अगर आपको कोई 2000 पर से नीचे कोई smart watch चाह सकते हो तो आपको कैसी लगी यह noise color fit caliber मुझे comment करके बताओ और अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर देना और इस तरह को content देखना चाहते हो तो इस चैनल कर सब्सक्राइब कर लों तो मिलते हैं इसी तरह की एक और exciting video के साथ और मैं मैं आपको अगर कर देसित प्रूमा था करे झाताओ मैं इस चैनल कि आपको कोई चैनल कि आपको तेस।kk